हेलो बच्चो, वेलकम बैक ओन मैं यूटूब चैनल और हम बाट रहे हैं यहाँ पे कक्छा साथ गड़ेते हैं और पहले हमने प्रस्णावली 1.1 को किया था, आज हम प्रस्णावली 1.2 को सॉल करेंगे तो 1.2 को सॉल करने लिए सबसे पहले हम बेसिक को समझ लेते हैं और उसके बाद इसके सबालों को करेंगे तो चलिए पहले थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं चलिए बच्चो, अब हम सीखते हैं यहाँ पे exercise 1.2 यानि प्रस्णावली 1.2 के basic के बारे में यानि कि प्रस्णावली 1.2 को solve तो करेंगे लेकिन पहले उसको basic को समझेगे तो basic को ध्यान से समझना तो चलिए सबसे पहले हम को यह देखना है कि प्रस्णावली 1.2 के अंदर हम लोग क्या सीखेंगे तो देखो बत्चो प्रस्णावली 1.2 के अंदर हम लोग सीखती है पूरणकों का गुणा यानि पूरणक जो संख्या होती है उनका गुणा किस तरीके से होता है पूरणके बारे में हमने 1.1 में समझ लिया है तो अब देखो पूर्ण को गुड़ा क्या होता है देखो normal गुड़ा तो आप जानते ही हो जैसे 2 का गुड़ा अगर हम 3 में करेंगी तो कितना आएगा दू का गुणा तीन में करेंगे तो कितना आएगा छे आएगा गुणा तो आप करी लेते हो चार का गुणा दो में करेंगे तो कितना आएगा ठीक है आठ आएगा यह गुणा तो आपको आता ही है ठीक है लेकिन यहाँ पर हम बोल रहा है पूर्णांकों का गुणा, तो इस भी यो पूर्णांकों होते हैं उसमें क्या है, प्लस माइनस बहुत ज़्यादा माईने रखते हैं तो आपको यहाँ पे चिनने के रूल पता होना चाहिए बटा तो यह रूल है यह रूल आपको याद रखना है ठीक है, पूर्णांकों के गुणां के लिए, पूर्णां के गुणां के लिए आपको ये रूल याद रखना है, क्या याद रखना है, यहाँ पर आपको एक बात का याद रखना है, कि अगर माइनस है, क्या है यहाँ पर माइनस और उसका गुणां, बीच में गुणां का न रखनी है अगर यहां पे एक प्लस और गुणा और एक माइनस तो हमीज़ा क्या आएगा माइनस आएगा इन दो बातों का आपको धियार रखना है गुणा करते समय के लिए बात समझ में आगे यह दो बात आपको याद रखनी है माइनस का गुणा माइनस में होगा तो क्या ह माइनस दो से करेंगे तो कितना आए गए ग मैनस चार का मैनस दो से करेंगे गये तो आपको होता है माइनस का गुणा माइनस होता है यानि कि माइनस माइनस क्या बन जाता है देखो माइनस माइनस प्लस तो यह किसका आ गया प्लस का आठ आ गया किलर समझ मा गया तो इस तरीकिसे हमको को कोशन को करना है अगला एक और करते हैं देखो यहां पर एक और कोशन ले 2-2 माइनस 3-3 माइनस को तो जातु है जाएया 24 अब चिन्नों का गुणा होगा weiß थो अब यह दो पूरे कैसे वह माइनस है माइनस को किनो माइनस कितने हैं, एक, दो, तीन, तो आपको ध्यार रखना है, अगर, माइनस देख रहे हैं, ठीक है, अगर सबी कैसे हैं, माइनस हैं, सबी माइनस हो, तो आपको एक चीज का ध्यार रखना है, आपको, अगर यहाँ पे, माइनस की संख्या, ठीक है, एक सम संख्या है, तो आ आपको क्या कर देना, वहाँ पर प्लस लगा देना है, यानि कि प्लस का बन जाएगा, अगर माइनस की संख्या, अगर बिसम संक्या है तो आपको क्या लगा देना माइनस है ठीक है सम बिसम तो जानते हो कि नी सम क्या होते है जैसे दो, चार, छे, आठ, दस ये सब क्या होते है सम होते है एक, तीन, पाँच, साथ, नो ये सब क्या होते है बिसम होते है अब देखो यहां पर घ्धीं से सुना देखो विक एक कैसी इस से क्या होगा आपको ज्याते दिमाग को प्रेखा यहां पर देखो आप्का मायनेस कितने मायनेस किन ते दए लोक़ गुणक अठीक ये कुछत आम और करते हैं याप देखूं, ये लीजे, जितना बेसिक को समझो गो उतना सही रहेगा, देखूं याप ना माइनस का, चार गुणा 6, गुणा माइनस दो ठीक है और गुणा माइनस एक ठीक है इनका गुणा कर रहे हैं तो सबसे पहले तो क्या करते हैं नंबर का गुणा कर लेते हैंपर कईर पता ही होगा चार चेंग, 24 और 24 दूनी कितना हो जागा, 48, 48 का एक में करेंगे तो क्या जागा, यहाँ पर 48 आ जागा, पहले तो गुणा करो, पहले क्या करना है, अब चिन देखो, चिनों को गिल्लो, सभी माइनस है ना, तो चिन गिल्लो को जिखते है, एक, दो, तीन, čार, चार, चिन कि बाला माइनस कट गया है, ये बाले माइनस से ये बाला माइनस कट गया है, तो माइनस क्या हो गया है, हाँ पे गायब हो गया, क्लिएर समझ में आगे आपको, ठीक है, तो इस तरीकी से हमको माइनस वाले कोशन करने हैं, अब आते हैं, अगर एक प्लस हुआ, ठीक है, अगर य किया तो कैसे सवाल को करेंगे। अब 살裡面 вал 마음에 ठीम लियाे तौको क्या थित्यान देना हैं एक रिणात्मा को और रहां को बिना को गना टा आपको क्या करना है यदिसे आपका कोशन है ही आपर माइनस चार का गुणा हम किससे करेंगे तीन से करेंगे। तो इसमें तो बिल्कुल सिंपल है, चार का गुणा तीन में करेंगे, तो कितना जाएगा, बार आ जाएगा, और ये प्लस का नमबर हो, और ये किसका, माइनस का, तो मैंने बताया था, अगर प्लस और माइनस होता है, तो क्या आएगा, यहाँ पर माइनस आजाएगा, एक प्लस और एक माइनस, हमेसा क्या आएगा, माइनस आएगा, ठीक है, तो इस तरीके से, आपको सवालों को सॉल कर रहे हैं, एक और कोशन कर लेते हैं, माइनस आठ, गुणा, ठीक है, दो, कितना आएगा इसका अंसर, तो देखो, आठ दूनी, 16, और प्लस माइनस क्या हो जागा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, तो इस तरीके से, हम लोग क्या कर लेंगे, कोशन कर लेंगे, अब हम सवाल करेंगे, प्रस्णावली के, तो हमको और समझ में आएगा, चलिए, अब हम प्रस्णावली को सॉल करते हैं, अब देखो बचो, basic समझ लिया हमने, अब basic के बाद हमको क्या करना है, अब सवालों को सॉल करते हैं, अब देखो, पहला सवाल हमारा क्या है, पहला सवाल देखो क्या है पहला सवाल है हमारा यहाँ पर तीन का एक में गुणा करना है मैंकाम यहाँ पर चिन्नों का है न आपको याद रखना है अगर दूनों माइनिस माइनिस आ गए तो क्या कर दिना है प्लस कर दिना है ठीक है अगर तीन माइनस आ गए तो लोट के क्या जाएगा माइनस आ जाएगा और चार माइनस आ गए तो क्या कर देना है फिर से क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा ऐसी होता है और एक प्लस और एक माइनस आ गया तो क्या करना है तो क्या करना है तो चलो यहां पर पहला सव में कैसे करना है सिंपल सी घृता यह की मैं सिर्मनों का गुञा थी यह आप का आँसर ओंसर हो गया तईसरे तो देखो देखो तीसरी में किया करना है तीसने में देखिए तब 52 का 30 से गुझा कर लेते हैं तो गुझा करते हैं दिखो 0 गोरती एक म था स्वीं अच्छिए हो साना है कि नागी अपिट घ्र सवर सब्सक्राइब क्योंकि यहां पर 2 माइनस यह जाता है ठीक है अगला कोश्चन इसका कि अब तो आप करी लोगा आप से ठीक है इस वाले में 316 का एक में गोड़ा होगा तो कितना हो जागा तो आपका 316 का आएगा प्लस का आएगा क्लियर हो गया यानि कि दो रहनात्मक पूरां को गुड़ा करेंगे तो क्या आजएगा यह माइनस तो गया ठीक है इन्टू में क्या है माइनस का 18 और इसका जीरो से मैल्टिप्लाइ करेंगे तो यह पूरा क्या हो जागा जीरो हो जागा तो इसका आंसर तो क्या हो जागा यहां पर जीरो आएगा क्योंकि जीरो है ना गुड़ा में किसी नमबर से जीरो गुड़ा करें तो पूरा क्या हो जाता है जीरो हो जाता है अब बाले को कर तो कितना आजाएगा अगला कोशन को करेंगी अब तो कर लोगे ना कोशन अब तो समझ में आ रहे होंगे इसका गुणा करते बच्चो तो कितना होगा देखो यह देखो माइनस सी यह माइनस क्या हो जाएगा कर जाएगा ठीक है तो यहाँ पे तो प्लस प्लस वाली बच रहे हैं तो कितना बचेगा यहाँ पे नौत यह कितना हो जाएगा 27 27 गुणा कितना हो जागा 6 ठीक है अब 6 का गुणा कर दो 47 कितना हो जागा 42 ब्यालीज़ की 2 हासिल कितने आएगगी 4 गुणा करना तो आता है डा ठीक है अब यहां पे 6 दूनी 12 12 12 हो 4 कितने हो जाएगँ 16 112 टामारा किया जाएगा यहां पे qanser आ जाएगा ङए इस तरीक से इसको करते हैं इसको करते हैं देखो यहां पर कहना है यहां पर देखो इसंवाले का गुणा करते हैा फिरिस वह हुआ थीक है अब यहाँ पर देखो अब लिए करेंगे भी करेंगे कि इतना होता है कि याद रखना है प्लस माइनस क्या रहेगा माइनस रहेगा एक प्लस का आएगा और एक माइनस का तो आपको क्या लिखना है मिसा माइनस से लिख रहेगा ठीक है की नहीं क्लियर हो गया अगला कोशन इस वाले question को करें तो देखो इस वाले question में क्या करना है सबका गुणा करना है 6 का 3 में करू 6 का 3 में करेंगे तो कितना हो जागा 18 हो जाएगा ठीक है और ये minus से minus क्या हो गया कट गया गुणा यहाँ पर 2 का 1 में करेंगे तो क्या हो जागा 1 2 और यह माइनस से माइनस कट गया. 4 माइनस है ना? आपको पता आ है था मैंने? 4 माइनस होते है. एक लगातार 4 माइनस, तो आपस में क्या हो जाते है? कट जाते है. प्लस मैं जाता है. अतहरा दूनीक greeted कितना जागा यहां पे? अठार दुनिया जागा हमारे 36 यह हमारा यहाँ पर आंसर हो गया ठीक है अब आई वाले को करते हैं आई वाले में देखी क्या है यहाँ पर देखो 2 का 1 में गुणा करें 2 एकम 2 और यह माइनस से माइनस का होगा कट गया तो प्लस का 2 बन गया भूटाउं यहां पर देगोस्ति इंकल वुद्ग माइनने सेकिट शर्म वह लेकिट सिंग्ड कितना होट यहां पर वार उन्थ ही। प्लस का और माइनस का और एक प्लस औरक्ले मारती है तो क्या वैस साथ है यह उन्स सिरो जोम कूल है रहो है अब देखिए question number 1 को solve करने के बाद हम लोग question number 2 को solve करेंगे question number 2 में क्या करना है निमले खित को सत्यापित कीजिए आपको क्या करना है इसको सत्यापित करना अब सत्यापित कैसे करते हैं देखो इसको अलग solve करेंगे और इसको अलग और यह आपसों बराबर आ गये तो यह क्या हो जागा सत्यापित तो इसमें आपको बर्डरूल लगारा है अब बर्डरूल पता है ना किया होता है सबसे पहले क्या आता है याणि क्या हम सबसे पहले किसको solve करेंगी तो mean which one करेंगी उसके बाद किसको off को ठीक है उसके बाद G image L federal the Kira vacunा यानि की भाग है दीवेजन को सौल करेंगे यानिQué पहले बाग को करेंगे ठीक है उसके बाद क्या करेंगे यानिके मिल्टिप्लाई कि यानि कि gallery और फी गुणा करेंगी नहीं कि सब्सक्राइब है जूड करेंगे इस चीज़स का जिर्वान रुप ओम और प्लस भी है माइनश भी है और आता है तो आपको क्या करना है सबसे फैले बैड़े हैं रखना solve करें इसको ठीक है इसको solve करने का क्या तरीका है सबसे पहले आपको ध्यार रखना है इसमें bracket को solve करना है देखो bracket यह रहा है कि नहीं इसको solve करेंगे तो यह तो बैसा का वैसा ही लेखा रहे ने दो यहाँ पर देखो इसको 18 आमने वैसे कब ऐसे ही लिखना ने दिया यहां पर क्या लगाया गुणा ठीक है इसको सॉल करते हैं यहां पर देखो यह ब्रैकेट लगाया हमने यहांपे क्या है साथ और धियार रखना प्लस माइनिस आपको बता है ना जzero चेन एक गट है प्लस माइनिस तो क्या आए गए यहाँ जल्दी से तो 78, 56 का 6, ठीक है, 78, 56 का 6, आहांसल कितने आ जागा यहाँ पर, 5, ठीक है, उसाती कम 7, 7 और 5 कितना हो जागा, 7 और 5 कितना हो जागा, यहाँ पर 12 हो जागा, तो 126, ठीक है, यहाँ पर यह तो solve हो गया, यहाँ पर क्या लगाएंगे, प्लस लगाएंगे, अब इसको solve करो, इसको solve करते हैं, यहाँ पर 18, 18 यह कितना होता है, 15 होता है कि नहीं, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, plus, bracket में क्या आजाएगा, minus का 14, अब देखो minus का क्यों आया, यह तो पता है ना, क्योंकि यह minus और यहाँ पर plus, plus minus क्या हो गया, minus, solve कर लिया, अगली line में देखो, क्या आएगा, अगली line में देखो, यहाँ पर 18 बैसा का बैसा ही, गुणा, 7 में से 3 जाएगे, तो क्या बचेगा, यहाँ पर 4 बचेगा, ठीक है, बराबर लगाया, इधर देखो, 126, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, plus, minus क्या हो जाएगा, दो चिन आगे, देखो, एक plus आगे, और यह क्या हो जाएगा, minus, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर minus, double chin का पता है न, जब भी double chin आएगे, तो minus होगा, तो क्या आजाएगा, प्लस आजाएगा और प्लस माइनस होगा तो क्या आएगा माइनस आगा चिन ओगा गुणा हो जाता है तो यहां पर प्लस माइनस क्या है माइनस और यहां पर कितना होगा चोगन अब यहां पर देखो आएगा यहां पर देखो यहां पर कितना आएगा यहां पर देखी सब्सक्राइब करते हैं तो और किलियर हो जाएगा इसको करते हैं देखो इस वाले को इसमें भी क्या करेंगी सबसे वाले ब्रैकेट देखो बईटा कहां कहां है ब्रैकेट यह तो सिंगल ब्रैकेट को तो बैसा ही लिखे लेते हैं ठीक है तो माइनस है किस वैसा का बैसा ही गोड़ा यह वाला ब्रैकेट देखो इसमें यहां देख रहा है त चार और यहां पर देखो प्लस और क्या यहां पर माइनस है एक प्लस और एक माइनस है ना तो प्लस माइनस होगा तो क्या करेंगे आपर माइनस और यहां पर कितना जगा च्छे आज जाएगा ब्रैकेट क्या कर देंगे बंद कर देंगे ठीक है अब क्या करना यहां पर आग तो 4एकम, 4 और 4 दुनी कितना ओुगिया है, अठ चा्ट, ठीक है और माइनस से माइनस क्या हो गया है, यहाँ पर कट गया, प्लस का बन जाएगा कि नहीं? अब यह हमारा यहाँ पर यह सॉल हो गया यहाँ पर क्या लगाए यहाँ पर प्लस लगाएंगे यह दो चौरासी आ गया और यहाँ पर देखो यह भी देखो यहाँ पर माइनस से माइनस क्या हो गया यहाँ पर कट गया 21 का 6 में गुड़ा करो तो 6 एकम 6 और 6 दूनी 12 126 आ गया इसको आप चौल करो देखो यहाँ पर कौन बचा है माइनस का 21 गोड़ा यह माइनस 4 और यह माइनस 6 कितना हो जागा दोनों माइनस के न जोड़ेंगे तो माइनस का कितना हो जागा 10 होगा की नहीं यह पहले हमने सीखा है अब गोड़ा होगा यहाँ पर 21 का 10 में गोड़ा करेंगे तो कितना आएगा 21 का 10 में गोड़ा करेंगे तो 210 आएगा की नहीं और यहाँ पर माइनस से माइनस क्या हो गया कट गया प्लस का बन गया और यहाँ पर देखो 126 और 80 एड़ करेंगे किसी भी पूणा के a के लिए minus a गुणा minus 1 into a किसके समान है तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पर solution लेखना है और solution में हम क्या करेंगे देखो बच्चो यहाँ पर यह बोल रहा है minus a का जो गुणा है ठीक है वो किसके समान हो और यह a कौन सा फूणा के यहाँ पर देखो minus 1 into में क्या करेंगे हम a करेंगे ठीक है माइनस 1 का a में गुणा होगा तो आपको पता है a का गुणा 1 में करेंगे तो क्या आएगा a आएगा की नहीं और यहाँ पर देखिए यहां पर पर देख कि यह माइनस है और हम प्लसा मैनेस के बराबर है कि सब्सक्राइब यहां पर लिजिते को सबудूराबर है तो आपको पता हो dif Virginia माइनस जो नंबर है न तो कैसे हैं माइनस का हम बोलेंगे माइनस एक कर झु би रिनात्मक पूर्णा का ठीक है तो यह हो गया आपका question यह तीसरा हो गया अब इसके तीसरे के दूसरे question को करते हैं हम लोग तीसरे का दूसरा question क्या है देखो तीसरे का दूसरा question क्या है वैपूरांग ज्याद कीजिए जिसका minus 1 के साथ गुणन फल है ठीक है आपको किया करना है यह माइनस 22 है ना माइनस 20 करेंगे तो आपको पता होगा है यहापे प्लस हो जाता है 22 का एक फिल्क न फिल्ल न ये पूंक है यहnya सिर्फ में 37 में भी हम क्या करेंगी मैनिस का गुणाह करेंगे तो 37 गुणाह यह बाले को हरा ठीक है उन है सका यहाँ यहाँ यहांपर मैने सिंगल है तो यह प्लस मैनेस होता यहाँ पर माइनस होता है, तो माइनस 37, यह कैसा है, एक रेनात्मक पूरांक है, है ना बिल्कुल सिंपल, और यह वाला तो आप समझी के होंगे, अगर हम क्या करते हैं, आप जीरो का इंटू, सी वाले को सॉल कर रहे हैं, जीरो का इंटू, किस से करेंगे, माइनस 1 से, तो आपको प करेंगे, तो पहले इसका गुणा करेंगे, तो कितना आएगा, माइनस 1 का गुणा अगर हम पांच में करेंगे, देखो यहां पर, माइनस 1 का गुणा, पांच में करेंगे, तो कितना आजाएगा, पांच एकम, पांच, और यहां पर माइनस का फाइब आजाएगा, आजाएगा किनी, फिर माइनस 1 का गुणा, किस से करेंगे, चार से करेंगे, क्योंकि हमको माइनस की ओर जाना है, ठीक ह कि नहीं और माइनस्वान का गुणा किस से करेंगे उस अब दुन से करेंगे तो कितना जागा माइनस का दूहाजाएं डौक समकार कुषिक म्याद करेंगे ठीक है जिरो से गुंखेंगे तो यहां पर 0 आजाएगा अब यहां पर देखो minus one का गुणा जिरू को बाद को आता है number line पे minus one आता है कि नहीं ठीक है और minus one का कुणा minus one से करें तो क्या जागा one यह देखो आ गया कि नहीं यह वाला यही चाहिए था कि नहीं यह हमारा यहां पर answer हो गया इस तरीके करना है कि लिए समझ में आ गया ठीक है तो ऐसे इस कोशन को सुल करना है यह सीधा-सीधा number line है बेटा number लाइन तो जानते हो 0 1 2 3 ऐसे इधर क्या होता है minus one होता है minus two होता है minus three होता है तो पहले हमने यहां पहले चार लिया फिर देन लिया फिर दो लिया फिर बन लिया फिर जीरो लिया फिर minus one ऐसे यहां पर नमबर करते रहे और फाइनली हमारा answer आ गया तो इस तरीके से हमने पूरी प्रस्टन अमली को solve कर दिया आई होप आप लोगो वीडियो पसंद आ होगा वीडियो पसंद आ गय कमें तो चैन को जरू सस्क्राइब कर दो मिलते हैं आई वीडियो के साथ तब तक के लिए चाहे हिंद बंद मात्रम